तो ये AUTOMOBILE इंडस्ट्री की बहुत दिग्गज कंपनी है और इनका प्रोडक्ट देखिए, the company manufactures a range of harness such as auto automotive harness, material handling, earth moving farms equipment harness, consumer electronic harness, medical equipments harness, office automations product harness, electronics equipment harness और lead wire harness, high tension cord harness और बैटरी केबल हार्नेस। तो बहुत ज़बरदस्त कंपनी है ये और कंपनी का माल भी बहुत अच्छी एक्सपोर्ट होती है। तो मैं कंपनी के बारे में इतना बात क्यों कर रहा हूँ, चलिए सबसे पहले मैं ये दिखाता हूँ कि कंपनी के जो मेन लोग हैं उन्होंने इसके बारे में बताया कि आने वाले दो से पाँच सालों में इनकी SALES को ट्रिपल किया जाएगा, ट्रिपल। देखिए मदरसन सुमी और ये 2025 तक aims to triple sales by 2025। जी हाँ, ये इनके जो लीडर हैं सहगल जी, उन्होंने इस चीज़ के बारे में बताया कि कंपनी आने वाले आ, कुछ सालों में इनकी जो SALES है वो डॉलर थर्टी सिक्स बिलियन दो हज़ार पच्चीस तक करने वाली है। और यहाँ पे देखिए sixty three plans to achieve that the doing what does does the best, ठीक है। तो ये कोरोना वायरस के वजह से जो इनकी SALES गिरी है, इसके लिए उन्होंने यही चीज़ कहा है कि ये जो असर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ देखिए admits there's a lot of a pain in the system but he believes the company focus on solving problems with the customers teamed with an eye for the deals with give us multiple opportunity in the coming months somewhere around the October November you will start to see here that we are doing ahead and taking over companies, he said an interview. तो इन्होंने जो बात कही है वो आने वाले क्वार्टर्स में देखने को मिलेगा। उससे पहले अगर आप इस पे पोजीशन बनाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको अच्छा खासा पैसा मिल सकता है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, सारी चीज़ें मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ, इस वीडियो पे भी करूँगा। देखिए फंडामेंटल पे दो वीकनेस है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। चालीस हज़ार करोड़ के आसपास में मार्केट कैप आपको नज़र आ रहा होगा। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी ठीक ठाक है, SALES ग्रोथ भी अभी भी ठीक है, डिविडेंड पेयर स्टॉक है। प्रमोटर्स की 61.73 परसेंट की होल्डिंग्स है, बट यहाँ पे प्लीज्ड 11.51 परसेंट की ये हिस्सेदारी है, ठीक है। ये प्लीज्ड किया हुआ शेयर्स है जो कि मुझे बहुत अच्छा नहीं लगता, लेकिन देखिए ऑलरेडी बहुत नीचे के लेवल्स पे स्टॉक आ चुका है। पाँच सौ रुपये का इंट्रिंसिक वैल्यू शो हो रहा है इस कंपनी का, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। पाँच सौ रुपये का इंट्रिंसिक वैल्यू एक सौ रुपये पे स्टॉक मिल रहा। और साथ ही दूसरा पैरामीटर जो है वो डेट थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा मतलब 1.17 है, तो डेट फिर भी ठीक है। चलिए डेट धीरे धीरे करके कंपनी प्रॉफिट से अपना कम कर देगी। और अभी हाल फिलहाल पे आपको पता ही है कि इनकी मार्केट SALES गिर चुकी है, प्रॉफिट भी गिरा है पिछले कुछ सालों से, एक दो महीनों से नहीं, पिछले एक दो सालों से AUTOMOBILE इंडस्ट्री बैठी हुई है, जिसके वजह से ये चीज़ आपको देखने को मिले मिला मिला है। अभी मैं आपके साथ और एक चीज़ शेयर करूंगा कि ये जो प्रमोटर्स की होल्डिंग गिरवी रखी हुई है, ये कब से है, ये चीज़ मैं आपके सामने दिखाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है वो गिरवी कब से है, ठीक है। हाँ देखिए प्लीज़ जो है ये जून क्वार्टर पे आप यहाँ पे देखेंगे कि थोड़ा सा डिक्रीज हुआ, पहले पहले इंक्रीज हुआ था। देखिए मार्च क्वार्टर पे ये प्लीज की परसेंटेज 13 थी, वो कम हुआ, तो जो एक पॉजिटिव साइन है। और अगर हम लोग बात करेंगे कि एफ I I की होल्डिंग की, हिस्टोरिकल डी I I की होल्डिंग है और ये है एफ I I की होल्डिंग, मतलब जून क्वार्टर पे एफ I I ने इस पे होल्डिंग्स भी बढ़ाई है, आप देख पा रहे होंगे 0.1% की, तो ये एक पॉजिटिव साइन के तौर पे आप देख सकते हैं। कंपनी डिविडेंड भी अच्छा पे करती है, तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। जी हाँ देखिए कंपनी 2019 पे डेढ़ रुपये का डिविडेंड, 2020 पे अभी डेढ़ रुपये का डिविडेंड दे चुकी है, तो डिविडेंड भी पे कर रही है। उस दृष्टिकोण से एक सौ पच्चीस रुपये पे शेयर मिल रहा, एक बार ज़रूर इस चीज़ को देखिए। और जो दो चीज़ मैंने आपको बताई है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग प्लेस्ड है, वो थोड़ा सा कम हुआ, एक पॉजिटिव साइन है, बट फिर भी जब तक पूरी प्लेस्ड ख़त्म नहीं होती है तब तक इसे बहुत अच्छा हाँ एक पैरामीटर के तौर पे पैरामीटर से अगर देखेंगे तो बहुत अच्छा नहीं कह सकते, लेकिन पोटेंशियल बहुत है। और आने वाले कुछ महीनों में कह रहे हैं कि SALES अगर ट्रिपल होगा तो आप सोच लीजिए प्रॉफिट कहाँ जाएगी, ईपीएस कहाँ पे ग्रो करेगा और स्टॉक का प्राइस कहाँ तक जा सकता है। ऐसे भी AUTOMOBILE इंडस्ट्री में हो सकता है आने वाले एक दो सालों में एक अच्छा खासा आपको मोमेंटम देखने को मिले, जैसे कि फार्मास्यूटिकल कंपनियों में आपको इस कोविड नाइन्टीन के दौर पे देखने को मिला। तो ये एक बहुत अच्छा auto ancillary auto ancillary company है, ऑटोमोबाइल्स की कंपोनेंट्स बनाने वाली। इस कंपनी को देखा जा सकता है। तो मैं यही कहूँगा कि आप सारी चीज़ें, सारी अपडेट्स देख लिए होंगे तो आप एक डिसीजन लेने की कोशिश कीजिए कीजिएगा, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा आपका है तो डिसीजन आपको ही लेना होगा कि इस स्टॉक पे बनना चाहिए या फिर हमारे पैसे कम है, हमें इसे रिजर्व रखना चाहिए कुछ दूसरे स्टॉक के लिए। और जो लोग इस पे पोजीशन बनाना चाहता है एक बार अपना डिसीजन, और नहीं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद इस स्टॉक पे बन सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है स्टॉक यहाँ से एक सौ पचास रुपये का टारगेट आपको रिसेंटली दिखा सकता है नवंबर तक, जब इनका SALES बढ़ जाएगा जैसा इन्होंने कमिटमेंट किया है तो ठीक है। यहाँ पे भी देखिए 19 अगस्त को एक टारगेट दिया गया था 136 का, और 136 ऑलमोस्ट अचीव होने ही वाला है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस स्टॉक को देखिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। स्टॉक में बनने से पहले एक बार ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिएगा।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.